गुड आफ्टरनून दोस्तों एनसीईआरटी की सीरीज़ में हम पढ़ रहे हैं अपना पॉलिटिकल और सोशल लाइफ के बारे में। Chapter number two we have completed already and today we will start our new chapter हमें संसद क्यों चाहिए? ठीक है तो इसमें से भी कुछ चीज़ें हैं जो आ सकती हैं तो आई होप आप अपना कॉपी पेंसिल लेके बैठ गए होंगे। जहाँ पे नीड होगी वहाँ पे थोड़ा सा स्लो चलेंगे अदरवाइज़ चैप्टर को जल्दी से हम लोग पढ़ के फिनिश करेंगे। हाँ चैप्टर इस तरह से पढ़ेंगे कि कुछ चीज़ें हमारे माइंड में जब हम क्वेश्चन देखें तो ऑटोमेटिक आ जाए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें संसद क्यों चाहिए? इसका फ़र्स्ट टॉपिक है लोगों को फैसला क्यों लेना चाहिए। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ। इस आज़ादी के लिए पूरे देश की जनता ने एक लंबा और मुश्किल संघर्ष चलाया था। इस संघर्ष में समाज के बहुत सारे तबकों की हिस्सेदारी थी। तबकों मतलब हर जाति, हर समाज के लोग थे, मतलब सब तरह के लोग थे। तरह तरह की पृष्ठभूमि के लोगों ने इसमें भाग लिया। वे स्वतंत्रता, समानता तथा निर्णय प्रक्रिया में हिस्सेदारी के विचारों से प्रेरित थे। औपनिवेशिक शासन के तहत ब्रिटिश सरकार से भयभीत रहते थे। वे सरकार के बहुत सारे फैसलों से असहमत थे, लेकिन अगर वे इन फैसलों की आलोचना करते तो उन्हें भारी खतरों का सामना करना पड़ता था। स्वतंत्रता आंदोलन ने यह स्थिति बदल डाली। राष्ट्रवादी खुलेआम ब्रिटिश सरकार की आलोचना करने लगे और अपनी मांगें पेश करने लगे। अठारह में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने मांग की कि विधायिका में निर्वाचित सदस्य होने चाहिए और उन्हें बजट पर चर्चा करने और प्रश्न पूछने का अधिकार मिलना चाहिए। 1909 में बने गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट ने, ये नोट कर लीजिए, 1909 में कौन सा एक्ट बना? गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट, ठीक है, ने कुछ हद तक निर्वाचित प्रतिनिधि की व्यवस्था को मंजूरी दी। हालाँकि ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत बनाई गई शुरुआती विधायिकाएँ राष्ट्रीयवादियों के बढ़ते दबाव के कारण ही बनी थी, नहीं तो उनको मतलब कोई एंट्री नहीं थी। इस जब बहुत ज़्यादा दबाव बढ़ा तो चलिए ठीक है, हाँ ये हमारे कुछ जो थे कुछ भारतीय वो भी कांग्रेस में शामिल हो गए। न ही आम लोग निर्णय लेने की प्रक्रिया में हिस्सा, ठीक है, ये देखो ये तो हो गया था, लेकिन क्या था, लेकिन इनमें सभी वयस्कों को न तो वोट डालने का अधिकार दिया गया था और न ही आम लोग निर्णय प्रक्रिया में हिस्सा ले सकते थे, ऐसा नहीं था। जैसा कि पहले अध्याय में हम लोग पढ़ चुके हैं कि औपनिवेशिक शासन के अनुभव स्वतंत्रता संघर्ष में तरह तरह के लोगों की हिस्सेदारी के आधार पर राष्ट्रवादी को विश्वास हो गया था कि स्वतंत्र भारत में सभी लोग अपने जीवन को प्रभावित करने वाले फैसलों में हिस्सा लेने की क्षमता रखते हैं। स्वतंत्रता मिलने पर हम एक स्वतंत्र देश के नागरिक बनने वाले थे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि सरकार जो चाहे वह कर सकती है।
इसका मतलब यह था कि अब सरकार को लोगों की ज़रूरतों और मांगों के प्रति संवेदनशील होना होगा। अब ये नोट है, इसको नोट कर लीजिए। 2004 के आम चुनाव में पहली बार पूरे देश में ईवीएम का इस्तेमाल किया गया। ईवीएम पता ही है आप लोगों को, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है। इस चुनाव में ईवीएम के इस्तेमाल से लगभग एक लाख पचास हज़ार पेड़ों की रक्षा हुई। क्यों? क्योंकि मतपत्रों की छपाई के लिए इन पेड़ों को काट कर आठ हज़ार टन कागज़ बनाना पड़ता था, क्योंकि पहले कागज़ में था ना सारी चीज़ें, फोल्ड कर करके उसमें डालते थे। अब क्या हो गया, सब डिजिटल सिस्टम हो गया। तो ये जो है पॉइंट नोट कर लीजिएगा, 2004 में फर्स्ट टाइम ईवीएम मशीन का यूज़ हुआ था। स्वतंत्रता संघर्ष के सपनों और आकांक्षाओं ने स्वतंत्र भारत के संविधान में ठोस रूप ग्रहण किया। इस संविधान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के सिद्धांत को अपनाया। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मतलब है कि देश के सभी वयस्क नागरिकों को वोट देने का अधिकार, ठीक है। अब ये तो इसका मीन्स हो गया। अब है लोग और उनके प्रतिनिधि। सहमति का विचार लोकतंत्र का प्रस्थान बिंदु होता है, यानी कि अब चीज़ आगे, अगर हमने अगर एग्री हो गए तो चीज़ें आगे, इसलिए इसको बोला प्रस्थान बिंदु। सहमति का मतलब है चाहे स्वीकृति और चाह स्वीकृति और लोगों की हिस्सेदारी। लोगों का निर्णय ही लोकतांत्रिक सरकार का गठन करता है और उसके कामकाज के बारे में फैसला देता है। इस तरह के लोकतंत्र के पीछे मूल सोच यही है कि व्यक्ति या नागरिक ही सबसे महत्वपूर्ण है और सैद्धांतिक स्तर पर सरकार एवं सार्वजनिक संस्थानों में इन नागरिकों की आस्था होनी चाहिए। व्यक्ति सरकार को अपनी मंजूरी कैसे देता है? जैसा कि आपने पढ़ा कि मंजूरी देने का एक तरीका चुनाव है। लोग संसद के लिए अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करते हैं। इन्हीं निर्वाचित प्रतिनिधियों में से एक समूह सरकार बनाता है। जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि निधियों के इस समूह को ही संसद कहते हैं। यह संसद सरकार को नियंत्रित करती है और उसका मार्गदर्शन करती है। इस लिहाज से वह अपने निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से ही सरकार बनाते हैं और उस पर नियंत्रण रखते हैं। देखिए ये पिक्चर देख लेते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है फिर भी देख लेते हैं। लिखा है इस पिक्चर में चुनाव चुनावी कर्मचारी दुर्गम इलाके स्थित मतदान केंद्र तथा मतदान सामग्री और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पहुंचाने के लिए हाथी का इस्तेमाल कर रहे हैं। कहीं ऐसी जगह होगी जहाँ पे गाड़ी वगैरह नहीं जाती होगी। हम्म, अब चलिए एक बार फिर से दोहरा लिया जाए।
अब ये संसद की भूमिका, ठीक है, ये हमारा संसद भवन। अब है हमारी संसद भवन की भूमिका। अब तो हमारा संसद भवन चेंज हो गया। चलिए पहले जो लिखा है इसी को पढ़ लेते हैं हम लोग। भारतीय संसद देश की सर्वोच्च कानूनी निर्मात्री संस्था है। इसके दो सदन हैं, राज्यसभा और लोकसभा, जिसको आप अपर हाउस और लोअर हाउस बोलते हो। राज्यसभा में कुल 245 सदस्य होते हैं। देश के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति होते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। लोकसभा में कुल 545 सदस्य होते हैं और इसकी सदस्यता लोकसभा का अध्यक्ष करता है, तो आप इसको नोट कर लेंगे। अब है हमारे संसद की भूमिका। आज़ादी के बाद गठित की गई भारतीय संसद लोकतंत्र के सिद्धांतों में भारतीय जनता की आस्था का प्रतीक है। ये सिद्धांत है निर्णय प्रक्रिया में जनता की हिस्सेदारी और सहमति पर आधारित शासन। हमारी व्यवस्था में संसद के पास महत्वपूर्ण शक्तियां हैं क्योंकि यह जनता का प्रतिनिधित्व करती हैं। लोकसभा के लिए भी उसी तरह चुनाव होते हैं जिस तरह राज्य विधानसभा के लिए चुनाव होते हैं। आमतौर पर लोकसभा के लिए हर पाँच साल में चुनाव करवाए जाते हैं, नोट डाउन कर लीजिएगा। देश को बहुत सारे निर्वाचित क्षेत्रों में बांटा जा गया है। प्रत्येक निर्वाचित क्षेत्र में एक व्यक्ति को संसद में भेजा जाता है। चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार आमतौर पर विभिन्न राजनीतिक दलों के सदस्य हो सकते हैं। अभी नीचे है उन्नीस दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है, ये 2019 का जो थी सत्रहवीं लोकसभा परिणाम। 2019 की लोकसभा कौन सी थी? सत्रहवीं परिणाम थी। और इसमें आपको दिखाए गए हैं कि निर्वाचित सदस्य सांसदों की संख्या कौन सी थी, कौन सा जो राजनीतिक दल है वो सबसे आगे रहा। ये जितने भी नाम दिए हैं ये हमारे राजनीतिक दल के नियम हैं। चलिए इसमें एक चीज़ और है, वो नीचे की तरफ है, चलिए इसको देख लेते हैं। और ये 2009 का, वो पंद्रहवीं, ठीक है, पाँच साल बाद वो ना पंद्रहवीं, सोलहवीं और ये सत्रहवीं और ये पंद्रहवीं। अब चलिए, चुने जाने के बाद ये उम्मीदवार संसद सदस्य या सांसद या एमपी कहलाते हैं। इन सांसदों को मिलकर इन सांसदों को मिलाकर संसद बनती है। संसद के चुनाव हो जाने के बाद संसद को संसद को निम्नलिखित काम करने होते हैं। पहला है राष्ट्रीय सरकार का चुनाव।
चलिए, राष्ट्रीय सरकार का चुनाव करना। भारतीय संसद में राष्ट्रपति और दो सदन होते हैं। राष्ट्रीय सरकार का चुनाव देखिए, भारतीय संसद में राष्ट्रपति और दो सदन होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा। तो संसद किससे मिलके बनती है? राष्ट्रपति और राज और राज्यसभा और लोकसभा से मिलके, ठीक है, संसद इस तरह से मिलके बनती है। लोकसभा चुनाव के बाद सांसदों की एक सूची बनाई जाती है, जिससे पता चलता है कि किस राजनीतिक दल के कितने सांसद हैं। यदि कोई राजनीतिक दल सरकार बनाना चाहता है तो उसे निर्वाचित सांसदों का बहुमत प्राप्त होना चाहिए। चूँकि लोकसभा में कुल पाँच निर्वाचित सदस्य और दो मनोनीत सदस्य होते हैं, यानी कुल मिला के 545 हो गए। इसलिए बहुमत हासिल करने के लिए लोकसभा में किसी भी दल के पास कम से कम दो सौ बहत्तर सदस्य होने चाहिए। और इस बार के जो चुनाव हुए उसमें आप सबको पता है कि कैसे जो चीज़ें हैं वो चेंज हो गई थी, है ना। दो सौ बहत्तर, दो सौ चालीस, फिर उसके बाद जो चीज़ें मिली, गठबंधन की सरकार बनी। संसद में बहुमत प्राप्त करने वाले दल को दल या गठबंधन का विरोध करने वाले सभी राजनीतिक दल विपक्षी दल कहलाते हैं। और विपक्षी दल तो जानते हैं आप लोग, जो एक टीम बन गई थी जिसका नाम रखा गया इंडिया। कार्यपालिका का चुनाव करना लोकसभा का महत्वपूर्ण कार्य काम होता है। जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ा था कि कार्यपालिका ऐसे लोगों के समूह होती है जो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए मिलकर काम करते हैं। जब हम सरकार शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे जहन में अक्सर यही कार्यपालिका होती है। भारत का प्रधानमंत्री, ये भी नोट करिए, भारत का प्रधानमंत्री लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया होता है। प्रधानमंत्री अपने दल के सांसदों में से मंत्रियों का चुनाव करते हैं जो प्रधानमंत्री के साथ मिलकर फैसलों को लागू करते हैं। ये मंत्री स्वास्थ्य, शिक्षा, वित्त इत्यादि मंत्री होते हैं जो विभिन्न कार्य को संभालते हैं, इनका जिम्मा संभालते हैं। इन सबसे आप सारे लोग वाकिफ हो। हाल के सालों में काफ़ी बार किसी एक राजनीतिक दल को बहुमत नहीं मिल पाया, जो कि सरकार बनाने के लिए एक एकदम जरूरी है। ऐसी सूरत में कई राजनीतिक दल मिलकर एक गठबंधन की सरकार बना लेते हैं और साझा मुद्दों पर काम करते हैं। ठीक है, जब एक दल को नहीं मिलेगा पूर्ण बहुमत तो फिर गठबंधन की सरकार ही बनती है। अब ये जो चीज़ें हैं पिक्चर वाली ये आती नहीं है, फिर भी इनको हम लोग देख लेते हैं क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट ही है। केंद्रीय सचिवालय की ये दो इमारतें हैं, इनमें से एक का नाम साउथ ब्लॉक और दूसरे का नाम नॉर्थ ब्लॉक है। ये जो पिक्चर आपको दिखाई दे रही है। इसका निर्माण 1930 के दशक में किया गया था। बाईं ओर साउथ ब्लॉक का चित्र है, जिसमें प्रधानमंत्री कार्यालय, रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय के दफ्तर हैं। फिर दाईं ओर आप देखेंगे तो नॉर्थ ब्लॉक है, जहाँ पे वित्त मंत्रालय, गृह मंत्रालय स्थित है। केंद्र सरकार के अन्य मंत्रालय नई दिल्ली के विभिन्न इमारतों में स्थित है। ठीक है, वैसे है नहीं, फिर भी एक नॉलेज होना ज़रूरी है। राज्यसभा मुख्य रूप से देश के राज्यों के प्रतिनिधि के रूप में चुनाव करती है। राज्यसभा क्या करती है? मुख्य रूप से देश के राज्यों की प्रतिनिधि के रूप में चुनाव करती है। राज्यसभा भी कोई कानून बनाने का प्रस्ताव पेश कर सकती है। किसी विधेयक को कानून के रूप में लागू करने के लिए जरूरी है कि उसे राज्यसभा की भी मंजूरी मिल चुकी हो। इस प्रकार राज्यसभा को भी बहुत, राज्यसभा की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संसद का यह सदन लोकसभा द्वारा पारित किए गए कानूनों की समीक्षा करता है और अगर जरूरत हुई तो उसमें संशोधन भी करता है। ये कानून बना आपका लोकसभा में, फिर वो आया राज्यसभा में, अगर संशोधन करने की जरूरत होगी तो वो उसमें संशोधन करेगा। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं। राज्यसभा में 233 निर्वाचित सदस्य होते हैं और 12 सदस्य, ये बेटा इसको नोट कर लेना, ये क्वेश्चन आता है। राज्यसभा में 233 निर्वाचित सदस्य होते हैं और 12 सदस्य राष्ट्रपति की ओर से मनोनीत किए जाते हैं। ठीक है, तो हो गया टोटल आपका 245। अब है हमारा सरकार को नियंत्रित करना, मार्गदर्शन करना और जानकारी देना। जब लोकतंत्र का सत्र चल रहा हो तो उसमें सबसे पहले प्रश्नकाल होता है। ये भी नोट करिए, ये भी नोट करने का है। ठीक है, इसमें से भी क्वेश्चन आता है कि जब संसद संसद का सत्र चल रहा है तो सबसे पहले कौन सा काल होता है, तो कौन सा काल होता है? प्रश्न काल होता है, यानी कि सबसे पहले प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रश्न काल एक महत्वपूर्ण व्यवस्था है। इसके माध्यम से सांसद सरकार के कामकाज के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। सांसद पता है ना, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसको सांसद कहते हैं। इसके जरिए संसद कार्यपालिका को नियंत्रित करती है। सवालों के माध्यम से सरकार को उसकी खामियों के प्रति आगाह किया जाता है। इस तरह सरकार को भी जनता के प्रतिनिधियों यानी सांसदों के जरिए जनता की राय जानने का मौका मिलता है। सरकार से सवाल पूछना किसी भी सांसद की बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है। जिस तरह से आप देखते हैं, कभी संसद का सीन अगर आप लोगों ने टेलीविज़न पे देखा हो तो आपको सारी चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। लोकतंत्र के स्वस्थ संचालन में विपक्षी दल की एक अहम भूमिका अदा करते हैं। वे सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की कमियों का, कमियों को सामने लाते हैं और अपनी नीतियों के लिए जन समर्थन जुटाते हैं। ओके, ये हो गया नंबर थ्री। अब ये तो ये तो क्वेश्चंस पूछे गए थे, ये नहीं हमको करना है क्योंकि क्वेश्चन चेंज होते रहते हैं जैसी कंडीशन होती है। सांसदों के प्रश्न से सरकार को भी महत्वपूर्ण फीडबैक मिलता है। इसके चलते सरकार चुस्त रहती है। इसके अलावा वित्त से संबंधित सभी मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। यह उन तरीकों में से एक है जिसके माध्यम से संसद सरकार को नियंत्रित करती है और उसका मार्गदर्शन करती है और उसको सूचित करती है। जनप्रतिनिधियों के रूप में संसद को नियंत्रित, निर्देशित और सूचित करने में सांसदों की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह भारतीय लोकतंत्र का एक मुख्य आयाम है। अब हम चलते हैं कानून बनाना। कानून बनाना संसद का एक महत्वपूर्ण काम है। ये हम ज़्यादा लेंदी है तो उस नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। संसद में कौन कौन लोग होते हैं बच्चा, ये भी हम लोगों को देखना है। संसद में विभिन्न पृष्ठभूमि वाले लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है। उदाहरण के लिए अब ग्रामीण पृष्ठभूमि वाले सदस्यों की संख्या पहले से ज़्यादा है। बहुत सारे क्षेत्रीय दलों के सदस्य भी अब बढ़ गए हैं। जिन समूह और तबकों का अब तक संसद में कोई प्रतिनिधित्व नहीं था, वे भी अब चुनाव जीतकर आने लगे हैं। दलित और पिछड़े वर्गों की राजनीतिक हिस्सेदारी भी बढ़ रही है। जैसे कि ये हम लोग अगर नीचे देखें तो ये आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से मतदान प्रतिशत बढ़ रहा है। अब है, देखने में आया है कि प्रतिनिधिमूलक लोकतंत्र अपने समाज को पूरे तौर पर सही ढंग से प्रतिबिंबित नहीं कर सकता। यह बात साफ दिखाई देने लगी है कि जब हमारे हित और अनुभव अलग-अलग होते हैं तो एक समूह के व्यक्ति सबके हित में आवाज़ नहीं उठा सकते। इसी बात को ध्यान में रखते हुए संसद की कुछ सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित की गई है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि इस चुनाव में चुनाव क्षेत्रों में केवल दलितों और आदिवासी उम्मीदवार ही जीते और संसद में उनकी भी उचित हिस्सेदारी हो। उनसे उम्मीद की जाती है वे दलित और आदिवासियों की ज़िंदगी से जुड़े मुद्दों को अच्छी तरह से संसद में उठा सकते हैं, क्योंकि देखिए जो जिस एरिया का रहता है वो ज़्यादा उसको बता सकता है। इस प्रकार हाल ही में महिलाओं के लिए भी सीटों का आरक्षण का सुझाव पेश किया गया है। इस पर सवाल अभी बहस जारी है। साठ साल पहले संसद में केवल चार प्रतिशत महिलाएँ थीं, आज भी उनकी संख्या ग्यारह प्रतिशत से जरा सा ऊपर ही पहुँच पाई है। जब आप इस बात पर ध्यान देते हैं कि आधी आबादी औरतों की है तो ये साफ हो जाता है कि संसद में उन्हें बहुत कम जगह मिल रही है। ठीक है, अब आबादी तो बराबर ही है तो फिर थोड़ा सा क्यों? अभी देखिए जो आपके इधर राजस्थान में जिस तरह से सवाल उठ रहे हैं, जो महिलाओं को फिफ्टी परसेंट आरक्षण दिया गया है, उस पर भी कई लोग को हो रहा है कि नहीं महिलाओं को फिफ्टी परसेंट क्यों दे दिया गया। तो देखिए जहाँ नीड है तो वहाँ देना ही पड़ेगा, क्योंकि वोट तो महिलाएँ भी देती है ना, आधी तो जो है संख्या उनकी भी तो है तो उनको भी तो साथ लेके चलना है। इसी तरह के मुद्दों की वजह से हमारे देश कुछ ऐसी मुश्किल और अनसुलझे सवालों से जूझ रहा है कि क्या हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था वाकई प्रतिनिधित्व है या नहीं। हम ऐसे सवाल पूछ सकते हैं और उनका जवाब ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था की ताकत और उसमें भारत के लोगों की आस्था झलकती है। अब शब्द संकलन पढ़ लेते हैं, स्वीकृति क्या होती है, फिर हमारा नेक्स्ट चैप्टर कल हम स्टार्ट करेंगे। स्वीकृति, गठबंधन, अनसुलझे, ये तो सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल सी है जिसे आप जानते हैं, ठीक है। आ, तो दो चार चीज़ें जो उसमें थी उसको नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि उसमें से क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट चैप्टर चलेंगे, जल्दी से हम लोग इसको फिनिश करेंगे। आई थिंक दिवाली के पहले फिनिश कर देंगे, फिर दिवाली के बाद आप पढ़ एक चैप्टर पढ़िए, उसको रीड करिए, पेडागोजी पढ़िए, अपना जो लैंग्वेज आपने चूज़ किया उसको पढ़िए। And best of luck all of you, bye bye, take care.